अगली बार में इन लों की जगवबर हम लोग जो चार हैं कि ज्यादा जो ठोकर के अगर लगेगे लिट सरकार बनाएगी तो जो सरकार बनेगी निश्यत रुप से पिछडे राजियों को विशेस राजिय का दर्जा क्यों नहीं देगी? हम सिर्क बिहार की बात नहीं कर रहे हैं कुछ अन्य पिछले राज्यों की भी बात कर रहे हैं जिनकों मिलना चाहिए नमस्कार आप बिहार उन सौर्ट्स देख रहे हैं मैं हूँ परमीर सिंग बिहार के मुख मंतरी नितीश कुमार ने बड़ा ब्यान दे दिया है उन्होंने कहा है कि 2024 में जब हमारी सरकार बनेगी तब बिहार को विशेज राज का दर्जा मिल जाएगा उनका कहना है कि विशेज राज का दर्जा अगर बिहार को मिला होता तो खुब भी कास हुआ होता लेकिन इस सरकार जो है सिर्फ परचार करती है बलकि बिहार में कोई काम नहीं कर रही है खुद आप सुनिए कि निधिस कुमार क्या कुछ कह रहे हैं अगर सरकार का मौका मिलेगा अगली बार में इन लोगों की जगह पर हम लोग जो चार हैं कि हम सिर्फ की बात कर रहे है तो आपने देखा कि जब मत्रकारों ने पूछा कि आप विशेस राज की दर्जा की मांग कर रहे हैं तो क्या 2024 में दीजेगा इस पर बोलते हैं कि जब हमारी सरकार बनेगी यानि की विपक्ष की सरकार जब 2024 में बनेगी तब विशेस राज का दर्जा है वो जरूर मिलेगा सिर्फ विशेस राज पीछ रहे हैं उन्हें भी विशेस राज का दर्जा दिया आपको बताते हैं कि एक बार फिर से बिहार के मुख्मंत्री नितीज कुमार विशेज राज की दर्जा को लेकर अब मांग करने लगे हैं बहुत पहले से ही नितीज कुमार या केंद सरकार से मांग करते रहे हैं कि बिहार को विशेज राज की दर्जा दी जाए लेकिन अब की दर्जा को लेकर नितिष्ट कुमार सीजिय तौर पर केंद सरकार पर हमला बोल रहे हैं उनका कहना है कि केंद सर्कार सिर्फ प्रचार करती है बिहार में कोई काम नहीं हो रहा है आप लोग देखी रहे हैं तो नितिष्ट कुमार ने यह बड़ा ब्यान दिया है कि 2024 में यह वीडियो फेस्व कर देख रहें तो हमारे पेंच को भी लाइक करें धन्य बाद